गाइज, किसी भी बिजनेस को आप तभी ग्रो कर सकते हो जब आपको पता हो कि इस बिजनेस से आप कमा कितना रहे हो, आपकी अर्निंग कितनी हो रही है। इसी से रिलेटेड कम्युनिटी टैब में मैंने एक पोल डाला था कि क्या आपको नेट प्रॉफिट निकालने आता है कि मंथ एंड में आपने कितना कमाया। गाइज, इस पोल का रिजल्ट ये रहा कि 86% सेलर ये नहीं जानते हैं और इस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं कि मंथ एंड में वो अपना नेट प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करे। गाइज, आज का जो वीडियो है वो नेट प्रॉफिट कैलकुलेशन के ऊपर है। अगर आप Amazon Seller है और Amazon में पूरे मंथ सेल आपने किया है और उसके बाद आपको ये पता करना है कि आपने कितना प्रॉफिट कमाया, यानी एक्सपेंस देने के बाद, आपका जो परचेज बिल है वो देने के बाद कितना आपको नेट प्रॉफिट बचा, तो आज का वीडियो आपके लिए है। आज के इस वीडियो में हम पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस देखने वाले हैं कि कैसे हम मंथ एंड में नेट प्रॉफिट निकालेंगे। सिंपली मैंने कोई भी पेड टूल यूज नहीं किया है, सिर्फ Google Sheet का यूज करके हम नेट प्रॉफिट निकालने वाले हैं। तो चलिए गाइज, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
So hey guys, welcome again to e-commerce talk YouTube channel. So आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम देखने वाले हैं कि अगर आप Amazon पे मंथली सेल कर रहे हैं तो कितना प्रॉफिट, एग्जैक्ट कितना प्रॉफिट आप बना रहे हैं या फिर कितना लॉस आपको हो रहा है, ये आप कैसे निकाल सकते हैं। आज हम Google Sheet का यूज करेंगे। बेसिकली नेट आपका कितना प्रॉफिट आप कमा रहे हो Amazon से, वो आप कैसे निकाल सकते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो Google Sheet बेसिकली आप तुरंत यहाँ से और गूगल में आप अगर जाएंगे तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलता है और एप्लीकेशन के ऑप्शन में आपको यहाँ देख सकते हैं सीट्स का ऑप्शन मिलता है। तो सीट्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे सीट ओपन हो जाएगा और एक ब्लैंक सीट आपको लेना है। अब यहाँ पर जैसे कि मैं आपको बताऊँ कौन कौन से सीट हमने क्रिएट किए हैं, तो पूरा आपको पूरा मेरा जो, जो भी मैं फॉर्मूला बताऊंगा, जो भी फॉर्मेट बताऊंगा, वो एग्जैक्ट फॉलो करना है, तो आप भी अपनी monthly profit या लॉस निकाल सकते हैं। पूरे आज के वीडियो में आपके सामने ही मैं निकालने वाला हूँ। तो गाइज यहाँ पर देखिए मैंने Instagram पे पोस्ट डाला था बेसिकली कि हम लोग सेलर गाइड 2023 जो है वो लॉन्च कर रहे हैं। तो उसमें काफ़ी सेलर ने रजिस्टर किया था, तो उसमें कुछ सेलर को हमने सेलेक्ट किया, एक ग्रुप बनाया और उनके थ्रू हम लोग उसमें ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं फ्री में और वो सेलिंग सीखते हैं। तो अभी, अभी तक आपने अगर हम Instagram पे हमने फॉलो नहीं किया है तो आप फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पर नेक्स्ट बैच जैसे ही आएगा मैं अनाउंस करने वाला हूँ नेक्स्ट बैच भी, तो उस वो भी फ्री ट्रेनिंग रहेगी। तो उस लिंक उस Instagram पे मुझे फॉलो कीजिएगा, वहाँ पे मैं पोस्ट डालता हूँ। तो उसी में से एक सेलर का ग्रुप था जिसका मैंने एक अकाउंट लिया है और उनके प्रॉफिट लॉस को मैंने यहाँ पर कैलकुलेट किया है। तो ये लाइव मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, उसी जो वीडियो में मैंने ट्रेनिंग दी थी वही आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। तो देखिए गाइस, सबसे पहले तो Google Sheet जैसे ही आप ब्लैंक लेंगे, यहाँ पर पहला सीट आपको ऑटोमेटिक मिलेगा। तो यहाँ पर सबसे पहला सीट में आप देख सकते हैं मैंने एसक्यू डाला है और एसक्यू में यहाँ पर मैंने या क्या क्या एसक्यू सेलर सेल करते हैं वो मैंने यहाँ पर ले लिया है। इसके बाद गाइस यहाँ पर परचेज प्राइस है कि इस सेलर ने कितना में इसको परचेज किया है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं टैक्सेबल अमाउंट है, मतलब इसका टैक्सेबल अमाउंट क्या है वो मैंने यहाँ पर डाल दिया है। ठीक है, इसका जीएसटी अलग कर दिया है, टैक्सेबल अमाउंट अलग कर दिया है और ये आपका जीएसटी है कि इस प्रोडक्ट के ऊपर एक पीस पे कितना हमने जीएसटी पे किया है। अब यहाँ पर इन दोनों को अगर आप प्लस करेंगे, इनको इक्वल टू करिए और इसको और इसको प्लस अगर आप करेंगे तो देखिए यहाँ पर एग्जैक्ट आप देख सकते हैं प्रोडक्ट का जो अमाउंट है वहाँ पर निकल गया है, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट का अमाउंट है, ये आपका टैक्सेबल वैल्यू है, जीएसटी है, ये आपको बना लेना। अब हो सकता है कि आप विदाउट जीएसटी परचेज करते हो तो आपके यहाँ पर जो टैक्सेबल अमाउंट है यहाँ पर आप क्या करेंगे, आपका प्रोडक्ट का जो भी अमाउंट है वो लिख देंगे और परचेज जितना में क्या है अपना जीएसटी में आप क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे। और जीएसटी देना, ये ई कॉलम बनाना, जितना ही कॉलम मैंने बताया सब इंपॉर्टेंट है, आगे आपको समझ में आएगा कि किस कॉलम का क्या फंक्शन है, ठीक है। तो ये सीट हमारा कंप्लीट हो गया। आ, उसके बाद प्रॉफिट लॉस कैसे निकालते हैं वो देखिए यहाँ पर आपको सब क्या क्या निकालना पड़ेगा मैं बता दूं। आपको सेल निकालना पड़ेगा कि टोटल आपने कितना का सेल किया है, ठीक है। Amazon पे टोटल कितना सेल किया। उसके बाद आपका निकालना पड़ेगा आपको टोटल कितना रिटर्न आया है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। फिर आप इससे आपका नेट सेल निकल जाएगा। फिर आपको देना है कि आपने जो जितना भी सेल किया, मान लीजिए आपने 11 यूनिट को सेल किया तो 11 यूनिट का आपका परचेज कॉस्ट कितना था वो आपको यहाँ पर निकालना है। फिर यहाँ पर है आपका परचेज रिटर्न, यानी जो भी आपने सेल रिटर्न आया आपका, जो भी सेल आपका रिटर्न आ गया है, एक्चुअली वो क्या प्रोडक्ट आपके पास आ गया है तो वो प्रोडक्ट तो आप फिर से बेच सकते हैं ना, तो एक तरह से वो आपका परचेज रिटर्न है। मान लीजिए आपने ग्यारह सेल किया, उसमें से आपका तीन पीस रिटर्न आ गया, ठीक है, तो तीन पीस जो रिटर्न आया वो वापस आपके पास ही आ गया, और वो वो जो आपके पास रिटर्न आया वो तीन पीस वापस से आप सेलिंग कर सकते हैं, तो वो यहाँ पर इस तरह यहाँ पर कैलकुलेट होगा। आगे आपको और डिटेल में समझ में आएगा जब मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा आपको। उसके बाद यहाँ पर एक्सपेंस ऑन Amazon, यानी Amazon पे आप टोटल एक्सपेंस आपका कितना हुआ, आपने कितना Amazon को कमीशन दिया, कितना एडवर्टीजमेंट चलाया, ये सब कुछ टोटल एक्सपेंस आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपको निकालना है अदर एक्सपेंस, आप मतलब जैसे हम बिजनेस रन करते हैं तो हमने पैकिंग मटेरियल खरीदा होगा इस मंथ, या फिर बबल रैप इस मंथ खरीदा होगा, या फिर ऑफिस में लाइट बिल होता है, बहुत कुछ होता है, तो वो जितना अदर एक्सपेंस आपने बिजनेस में किया है वो आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपका यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आपका नेट प्रॉफिट कितना है। अब गाइस यही निकालने में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होता है कि एक कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, तो आज के वीडियो में सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो गाइस पहला सीट हमने समझ लिया कि डेटा शीट में हमें क्या क्या देना है। उसके बाद गाइस दूसरा सीट है एम एफ एन सीट, यानी मर्चेंट फुलफिलमेंट सीट, यानी आपने कितना प्रोडक्ट पर डे शिप कर रहे हो आप, ठीक है। तो आप प्लस पे क्लिक करेंगे तो एक सीट तुरंत यहाँ पे आ जाएगा, तो इसका आप नेम कर दीजिएगा M F N sheet, N F N ship यानी सेलर ने कितना शिप किया, ठीक है। तो ये मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है, और ये आपको मंथ के फर्स्ट डे से जो है वो क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। और आपको पर डे कितना आप शिप कर रहे हैं वो आपको यहाँ पर डालना है। कैसे डालना है मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए ये एम एफ एन सीट है और यहाँ पर डेट वाइज, जैसे डेट फर्स्ट एक तारीख को इस सेलर के कितने ऑर्डर शिप हुए, जैसे एक तारीख को तीन ऑर्डर शिप हुए तो तीनों का यहाँ पर हमने ऑर्डर आईडी डाल दिया, इसका एसक्यू क्या है वो यहाँ पर हमने डाल दिया, और इसकी क्वांटिटी कितनी है, कितनी क्वांटिटी ऑर्डर आई थी वो हमने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। उसका दो तारीख को कितना ऑर्डर शिप हुआ ये हमने यहाँ पे दे दिया, उसका ऑर्डर आईडी क्या था ये आपको पर डे मेंटेन करना पड़ेगा, उसका यहाँ पर एसक्यू सिलेक्ट करना पड़ेगा, यहाँ से एसक्यू, ये सीट हमने ऑलरेडी क्रिएट किया है। तो ये कैसे क्रिएट करते हैं इसका मैं आगे वीडियो बना दूंगा जिसमें आपको पता चलेगा। अगर मैं इसमें बता दूं, ऑटोमेट कर दूं कि ऑटोमेट कैसे ये ड्रॉप डाउन वगैरह लगाते हैं तो दिक्कत होगा, तो नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा कि ये सीट जो मैंने आप देख रहे हैं, जैसे यहाँ पर हम क्लिक करें तो ऑटोमेटिक कैलेंडर आ जाता है। तो ये सब कैसे करते हैं मैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो बताऊंगा, लेकिन अभी मैं आपको समझाता रहा हूँ क्या क्या करना है। उसके बाद यहाँ एक्सक्यू हमने डाल दिया, क्वांटिटी हमने डाल दिया। तो ये सीट आपको डे वन से आपको पता चल गया होगा कि मेंटेन हमें करना पड़ेगा पूरा थर्टी फर्स्ट दिसंबर का। यहाँ पर कितना ऑर्डर इन्होंने शिफ्ट किया है टोटल, यहाँ पर इसकी लिस्ट है, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक की ऑर्डर की लिस्ट है। तो यहाँ पर हम दिसंबर मंथ का पूरा प्रॉफिट लॉस निकालने वाले हैं। तो ये हमने यहाँ पर यहाँ पर आपको मुझे लगता है कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे स्टार्ट करते हैं। अब हमें क्या पता करना है कि जैसे आप बोल रहे हैं कि मैंने ये सारे ऑर्डर शिफ्ट किए हैं, ठीक है। अब Amazon आप ये कंफर्म कर रहा है कि नहीं कि ये ऑर्डर आपने सारे शिफ्ट किए या नहीं किए, ये अब हमें पता लगाना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें Amazon का सेल रिपोर्ट डाउनलोड करना पड़ेगा कि Amazon क्या बोलता है, क्योंकि ये डेटा हम शिफ्ट ये हम फिल कर रहे हैं कि ये ये ऑर्डर आईडी हमने सेंड किया है और ये ऑर्डर आईडी हम यहाँ पर मैनुअली फिल कर रहे हैं, ठीक है, पर डे। अब हमें Amazon का डेटा लेना पड़ेगा कि Amazon क्या कहता है कि इतने ऑर्डर हमने शिफ्ट किया नहीं किया। तो इसके लिए अब Amazon के डैशबोर्ड पे हम लोग चलते हैं। सो गाइज अभी देखिए हम Amazon के डैशबोर्ड पे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि जैसे आपको यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में आना है और यहाँ पर आप देखते हैं रिपोर्ट है, रिपोर्ट में पेमेंट का सेक्शन मिलता है, तो पेमेंट के सेक्शन पे आपको क्लिक करना है। तो ये आपका यहाँ पर डैशबोर्ड मिलेगा कि आपने कितना सेल किया है, कितना सेल किया है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं आ, सेल है, तो सेल के में अमाउंट है, ये हाईलाइटेड हो जाएगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो सेल पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा एक नया पेज ओपन हो जाएगा और इस पेज में आपको आपका सेल का डेटा मिलने वाला है। तो यहाँ पर सबसे पहले अकाउंट टाइप में आप सेलेक्ट कर लीजिएगा ऑल अकाउंट टाइप, और यहाँ पर कस्टम डेट रेंज रहने दीजिएगा। फ्रॉम में जाइएगा, आपको दिसंबर मंथ का प्रॉफिट लॉस दिखा रहे हैं तो दिसंबर वन से दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक का हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद यहाँ पूरा डेटा आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। तो डाउनलोड के ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए और ये डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर इसे हम डाउनलोड होने के बाद ये एक एक्सेल सीट बेसिकली डाउनलोड होगा। देखिए डाउनलोड हो गया है कि इसमें आपको पता चलेगा कि दिसंबर माह में आपने टोटल कितने ऑर्डर फुलफिल किए, ठीक है। कोई ऑर्डर हमसे मिस तो नहीं हो गया, ये सब कुछ हमें पता चल जाएगा। या फिर हम मान लीजिए ये ऑर्डर हम बोल रहे हैं कि हमने शिफ्ट किया है बट Amazon के डाटा में ये है ही नहीं, तो ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, तो ये भी हमें देखना पड़ेगा। और हो सकता है कि आपने कुछ एंट्री में हो सकता है कुछ छोड़ दिया हो, तो ये सब कुछ हम लोग पहले मैच करना पड़ेगा। तो यहाँ से पहले आप अपना डेटा डाउनलोड कर लीजिए और इस फाइल को हम लोग अब ओपन करते हैं। तो गाइज ये एक्सेल शीट कुछ इस तरह का है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको डेट देखने को मिलता है कि क्या डेट है, और यहाँ पर आपको ऑर्डर आईडी भी मिल जाता है या प्रोडक्ट नेम भी मिलता है, बट प्रोडक्ट में मैंने सेलर्स के रिक्वेस्ट में हाइड कर दिया है, यहाँ पर कुछ भी सारे प्रोडक्ट में मैं नहीं शो कर सकता हूँ। तो बेसिकली देखिए हमें दो काम है, एक सबसे पहले डेट का काम है और हमें ऑर्डर आईडी का काम है, और हमें ये काम है कि हमने कितना में प्रोडक्ट को सेल किया है। और ये जो अमाउंट आप देख रहे हैं ये विदाउट टैक्स है, इसमें जीएसटी जो है वो Amazon ने हटा दिया है, ये टैक्सेबल अमाउंट है, ठीक है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर डेट है, तो डेट को मुझे कॉपी करना पड़ेगा। तो उससे पहले मुझे एक सीट जो है वो यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा अपने यहाँ सीट में। तो सबसे पहले ये सीट में हम आते हैं और यहाँ पर आप प्लस कर लीजिए और एक सीट बना लीजिए कि हम ये एम एफ एन सिप है और ये आप अमेज़न बता दीजिए, यहाँ पर ये अमेज़न सिप मतलब अमेज़न के सिप के सिप जो बता रहा है वो डेटा है इसमें, ठीक है। तो ये हमने एक नया सीट ऐड कर लिया और यहाँ से इसको मैं स्टिक करके नीचे ले आता हूँ ताकि हमारा ऑप्शन जो है ऊपर स्टिक हो जाए। अब हम आते हैं इस सीट में और इस सीट में आप देख सकते हैं यहाँ पर है सबसे पहले डेट। तो डेट को हम कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन करेंगे तो सारा डेट सेलेक्ट हो गया। यहाँ से हम इसे कॉपी कर लेंगे और सिंपली डेट को हम ले जाके अपने सीट में जो है वो पेस्ट कर देंगे। तो ये डेट है यहाँ पे, तो कंट्रोल शिफ्ट we करेंगे तो हमारा डेट जो है वो पेस्ट हो जाएगा। डेट हमारा देख सकते हैं पेस्ट हो गया है। अब आते हैं नेक्स्ट जो है वो यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, वो है ऑर्डर आईडी। तो ये रहा हमारा order ID, control shift arrow down करेंगे, कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे और हम आते हैं अपने सीट पे। तो यहाँ पर ऑर्डर आईडी है, तो ऑर्डर आईडी हम यहाँ पर पेस्ट करेंगे। ऑर्डर आईडी का पेस्ट करने के बाद आपको एक चीज़ और पेस्ट करना है, वो है आपका यहाँ पर सेलिंग प्राइस। तो ये हम आ गए हैं इस सीट पे और यहाँ पे हमें अपना से टोटल प्रोडक्ट चार्जेस जो है उसे यहाँ से कॉपी कर लीजिए। ये बेसिकली हमारा सेलिंग प्राइस है और इसमें जीएसटी इंक्लूड नहीं है। ओके, तो ये आ गया यहाँ पे, ये हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं और ये आ गए हम अपने सीट पे, मैं यहाँ पे इसको हमने पेस्ट कर दिया है। तो अब बेसिकली गाइज हमें करना क्या है कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने सारा कुछ ले लिया। इसे मैं कर देता हूँ सेल प्राइस। ओके, तो ये हमारा आ गया है कि हमारा और इतने ऑर्डर अमेज़न बोल रहा है कि दिसंबर मंथ में आपने इतने ऑर्डर जो है वो शिप किए हैं। अब ये हम अपने सीट पे आ जाते हैं जो हम क्रिएट करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर मैं यहाँ पर एक कॉल ऐड करता हूँ सेल प्राइस, किसे हमने कितने में सेल किया। सो गाइस सबसे पहले हम सेल प्राइस कैलकुलेट करेंगे कि इस प्रोडक्ट को हमने कितने में सेल किया है। तो बेसिकली आप देख सकते हैं अमेज़न इस सीट में जो हमने ऐड किया था, तो इस सीट में हमने ऐड किया था कि अमेज़न ने बताया था कि ये ऑर्डर आईडी आपने सेल किया है और इतने प्राइस में सेल किया है। तो यहीं से हम अपना जो सेल प्राइस है वो उठाने वाले हैं। इससे हमारा मैच भी हो जाएगा कि ये सारे ऑर्डर आईडी जो हम देख रहे हैं वो अमेज़न बोल रहा है कि नहीं कि आपने शिफ्ट किया या नहीं किया है और हमारा सेल प्राइस क्या है, तो दोनों हमसे इससे हो जाएगा। तो यहाँ पर बेसिकली इस, इस पेज पे हम आते, यहाँ पर इस सेल पे हम आते हैं, एक फॉर्मूला लगाते हैं equal to V L V lookup का फॉर्मूला हम लगा रहे हैं और उसके बाद आपको सिलेक्ट कर रहा है ये ऑर्डर आईडी, ठीक है। देखिए यहाँ पर कर्सर ब्लिंक कर रहा है वी लुकअप। अब जैसे वी एल जैसे आप लिखेंगे तो देख सकते हैं ऑटोमेटिक यहाँ पर देख सकते हैं वी लुकअप आ जाएगा। तो उसको आपको सिलेक्ट करना है, जब कर्सर ब्लिंक कर रहा है आपको इस ऑर्डर आईडी को सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपको कॉमा देना है। कॉमा देने के बाद आपको आ जाना है इस अमेज़न वाले सीट में।
और यहाँ पर आप देख सकते हो कर्सर ब्लिंक कर ही रहा है। आपको सबसे पहले ऑर्डर आईडी सेलेक्ट करना है, तो बी के ऊपर आप क्लिक कर देंगे, उसके बाद आपको शिफ्ट दबाए हुए फिर सी पे क्लिक करना है, ठीक है। बी पे क्लिक करने के बाद शिफ्ट दबाए हुए सी पे क्लिक करना है, दोनों सेल सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको लिखना है कॉमा टू कॉमा जीरो, ठीक है, और उसका ब्रैकेट बंद कर देना है। टू कॉमा जीरो हमने इसलिए रखा क्योंकि ये प्राइस हमें उठाना है, प्राइस दो नंबर में है, ये पहला ये दूसरा, ठीक है। तो दो नंबर प्राइस से हमने टू कॉमा जीरो लिखा। उसके बाद आपको इंटर करना है, तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा इस प्रोडक्ट का कितना परचेज सेल प्राइस है वो आ गया है, ठीक है। यहाँ पर जीएसटी इसमें इंक्लूड नहीं है, ये टैक्सेबल वैल्यू है। आगे हम लोग इसका भी हम लोग निकालेंगे, एग्जैक्ट हम लोग प्रॉफिट निकालेंगे। तो यहाँ पर आपको सिंपली आप क्या करना है, स्क्रॉल डाउन कर देना है, पूरा आपका सारा फॉर्मूला लेगा कि इस प्रोडक्ट का कितना परचेज प्राइस है। अगर कोई ऑर्डर आईडी आपका छूट रहा है तो वो भी आपको इससे पता चल जाएगा, क्योंकि परचेज प्राइस वहां पर आपको शो नहीं करेगा। तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ ऑर्डर आईडी दिख रहे होंगे जिसके परचेज प्राइस आपको शो नहीं कर रहे हैं, यानी ये ऑर्डर आईडी यहाँ पर मेंशन नहीं है। अमेज़न के ऑर्डर ये जो सीट है इसमें अमेज़न ने इस ऑर्डर आईडी को मेंशन नहीं किया है। अब देखिए बाकी सारा हम देख लेते हैं, बाकी सारा है या नहीं, तो बाकी सारा हमारा देख सकते हैं मैच कर रहा है और इसका सेलिंग प्राइस हमें पता चल गया कि क्या सेलिंग प्राइस है। अब गाइस ये नीचे वाला मैच क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि ये थर्टी फर्स्ट के ऑर्डर है और थर्टी फर्स्ट को ऑर्डर आया होगा तो इसका पिकअप जो हुआ होगा ये एक तारीख को हुआ होगा। तो पिकअप अगर एक तारीख को हुआ है तो इसलिए इसने दिसंबर के सीट में शो नहीं किया, ये जनवरी के सीट में ऑटोमेटिक ट्रांसफर हो जाता है। तो इससे हमारा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो इसे हम अभी छोड़ देते हैं, इसमें कोई भी एरर नहीं है, ठीक है। अब गाइस देखिए हमने यहाँ पर पता कर लिया कि हमारा सेल प्राइस क्या है। आ, अब हम यहाँ पर टोटल सेल देख लेते हैं कि हमने टोटल सेल जो है वो कितने का किया है। तो टोटल, टोटल सेल देखने के लिए हम इसे पूरा सेलेक्ट करेंगे नीचे तक और यहाँ पर हमें पता चल जाएगा, शिफ्ट दबा के मैं नीचे तक सेलेक्ट कर रहा हूँ, इससे हमें पता चल जाएगा कि हमारा सेल कितना का हुआ है। तो यहाँ पर हम ऊपर और स्क्रॉल कर लेते हैं, तो देखिए ये हमारा सेल बता रहा है कि आपका जो यहाँ पर देखिए सम आ रहा है, ठीक है। आपको अगर यहाँ पे सम नहीं आएगा तो आप ऐसे यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे एवरेज मिनिमम या कुछ होगा तो आप सम पे क्लिक कर लीजिएगा। तो आपका टोटल सम आ रहा है seventy eight thousand four hundred sixty eight. तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं प्रॉफिट वाला जो कैलकुलेटर है, यहाँ पर हम आ जाते हैं, या फिर आपको अगर यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तो यहाँ पर देखिए एक ये है, तो यहाँ पर आप सम कीजिएगा और इंटर कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर आपका सम आ गया कि टोटल सेल आपका कितना है। तो यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ प्रॉफिट वाले में आ जाते हैं कि हमारा टोटल सेल जो है वो यहाँ पे निकल जाए। अब गाइज आप बोलेंगे कि एक थर्टी फर्स्ट का डेटा क्या होगा, तो थर्टी फर्स्ट का डेटा आपको इसमें आपको मेंशन नहीं लेना पड़ेगा, क्योंकि ये प्रोडक्ट अगर यहाँ से उठानी है तो उसके चार्जेज भी कैलकुलेट अमेज़न ने नहीं किया होगा। तो आप थर्टी फर्स्ट के ऑर्डर को नेक्स्ट मंथ जब जनवरी में जब क्रिएट करेंगे तो इसको आप जनवरी वाले में ऐड कर लीजिएगा, थर्टी फर्स्ट का ऑर्डर इसमें आपको नहीं लेना है। तो ये हमारा आ गया, ये हमने इतना हमने यहाँ पे सेल किया है इतना का, इसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ। थर्टी फर्स्ट के ऑर्डर को मैं नहीं ले रहा हूँ क्योंकि डेटा यहाँ पे मिला ही नहीं है। तो गाइज हमारा अब देखिए यहाँ पर हमें पता चल गया कि टोटल सेल हमारा कितना है, ठीक है, कितना में हमने टोटल सेल किया है। ये मैं नंबर यहाँ से हटा देता हूँ ताकि कुछ कंफ्यूजन ना रहे। अब गाइज हम निकालते हैं कि टोटल परचेज हमने इनको कितना में किया है। परचेज का मतलब ये जो प्रोडक्ट हमने इतनी यूनिट जो सेल किया है, इसमें ये तो सेल प्राइस है, लेकिन परचेज प्राइस इसका मेरा कितना था, इस टोटल प्रोडक्ट को हमने कितना में खरीदा था, तो हमारा प्रॉफिट निकलेगा। तो यहाँ पर लिखता हूँ मैं परचेज, इसको हमने कितना में परचेज किया, ठीक है। यहाँ पे परचेज किया कितना, यहाँ पे मैं निकालता हूँ, तो सेम फॉर्मूला लगाएंगे, इक्वल टू लगाएंगे, वी लुकअप वी एल लिखेंगे, ये वी लुकअप आ जाएगा, सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर आप यहाँ पर अब हमें एस क्यू सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक्स क्यू पे आप क्लिक कीजिए, कॉमा, उसके बाद आप आ जाइए डेटा वाले सीट में, और यहाँ पर देखिए मैंने लिख के रखा है कि इसको कितना में हमने परचेज किया है। तो यहाँ पर एस क्यू है, तो एस क्यू के ऊपर में सबसे पहले सेलेक्ट कीजिए, बी पे कीजिए, फिर शिफ्ट दबाए हुए रखना है और सी को सिलेक्ट करना है। तो दोनों कॉलम सेलेक्ट हो गया, कॉमा, परचेज प्राइस हमारा सेकंड वाले में है तो हम लिखेंगे टू कॉमा जीरो और इसे बंद करेंगे और इंटर करेंगे। तो ये देखिए हमारा इस एस क्यू से पता चल गया कि इसका परचेज प्राइस कितना है। तो बस इसको सीधा आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है। तो इसको हम स्क्रॉल करके नीचे तक ले आते हैं। तो देखिए हमारा पूरा परचेज प्राइस आ गया, लेकिन हम क्योंकि अक्टूबर यहाँ पर थर्टी फर्स्ट का नहीं ले रहे तो थर्टी फर्स्ट को मैं सिंपली यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। तो ये देखिए हमें पता चल गया कि हमारा पर, हर प्रोडक्ट का परचेज प्राइस कितना है। तो ऊपर हमें अब आना है और टोटल देख लेना है कि हमने टोटल परचेज कितना का किया था। तो ये हमें आप कंट्रोल शिफ्ट we, मतलब इतने प्रोडक्ट का हमने टोटल परचेज नहीं है, बेसिकली क्या है कि एक यूनिट आपने इतना में सेल किया और इतना में परचेज किया, तो टोटल आपका सेल वैल्यू निकल जाएगा, टोटल आपने कितना में खरीदा वो आपको निकल जाएगा। तो यहाँ पर टोटल परचेज वैल्यू आ रहा है twenty nine thousand seven hundred forty two. अगर आपको यहाँ पे शो नहीं कर रहा तो सिंपली ये सम पे क्लिक कीजिएगा, सम कीजिएगा और यहाँ एंटर कर दीजिएगा। तो ये देखिए हमारा आ गया कितना हमारा परचेज प्राइस है, ये हमारा परचेज प्राइस है two twenty nine thousand seven hundred forty two. तो यहाँ से कॉपी कर लेंगे, प्रॉफिट लॉस में आएंगे और ये हम यहाँ पे फिल कर देंगे कि हमें पता चल गया कि परचेज प्राइस हमारा कितना है, ठीक है। ये हमने इतना हमने परचेज किया, मतलब इतना सेल किया, इतना परचेज किया, तो इतना मैं जितना भी यूनिट सेल की परचेज, अगर यूनिट की बात करें तो मैं यहाँ पे आता तो और क्लियर होगा। तो यूनिट देख लेते हैं कितनी यूनिट हमने सेल किया, तो टोटल यूनिट यहाँ से आपको मिल जाएगा, ऊपर आना पड़ेगा। तो ये आ गया, कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन करते हैं, तो कितने यूनिट है ये देख लीजिए आप, कितना यूनिट है, दो सौ बारह यूनिट है, ठीक है। तो दो सौ बारह यूनिट का ये हो गया, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये दो सौ बारह यूनिट का ये आपका परचेज सेल प्राइस है और ये दो सौ बारह यूनिट का परचेज प्राइस है। अब आपको मुझे लगता है समझ में आ गया होगा कि दो सौ बारह पीस हमने इतना में सेल किया, दो सौ बारह पीस हमने इतना में परचेज किया। अब गाइज हम निकालेंगे सेल रिटर्न कि कितना पीस माल है जो हमने हमारे पास रिटर्न आया है, तो उसका डेटा भी आपको Amazon से मिल जाएगा। सो गाइस सबसे अब हम रिटर्न का डेटा लेते हैं कि रिटर्न हमारा कितना आया इस मंथ। तो देखिए यहाँ पर आपको जब आप जो मैंने आपको बताया था लेफ्ट हैंड साइड में, आप जब यहाँ पे जाते हैं रिपोर्ट्स में, और रिपोर्ट्स में जब आप पेमेंट्स में जाएंगे तो ये डैशबोर्ड आएगा और यहाँ पर आप देखिए आपको मिलता है रिफंड, ठीक है। तो रिफंड पे आपको सिंपली क्लिक करना है कि आपका कितना रिफंड गया था इस मंथ, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा।
और इस पेज में आपको एक एक्सेल शीट डाउनलोड करना है कि आपका टोटल रिटर्न कितना गया। तो यहाँ पर ऑल अकाउंट टाइप में आपको करना है ऑल, ट्रांजैक्शन टाइप आपको कुछ नहीं रखना है। यहाँ पर आप दिसंबर सेलेक्ट कर लीजिए, फ्रॉम वन दिसंबर टू थर्टी फर्स्ट, ठीक है। तो इतना ऑर्डर आपको दिसंबर में रिटर्न आया होगा, अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद नीचे पूरा डाटा आ जाता है। आप यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, तो डाउनलोड का ऑप्शन से आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। एक एक्सेल शीट डाउनलोड हो जाएगा। इस एक्सेल शीट को हमें ओपन करना है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो गाइस ये एक्सेल शीट है जो हमने रिफंड वाले शीट में डाउनलोड किया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सारे ऑर्डर है जो हमारे दिसंबर मंथ में रिटर्न आए हुए हैं। अमेजोन ने बेसिकली इसको रिफंड किया है। तो यहाँ पर बेसिकली हम सबसे पहले ऑर्डर डेट लेंगे। तो यहाँ पर डेट है तो कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन करते हैं, इसे हम कॉपी कर लेते हैं और ये सारा डेटा हमें वहाँ पे डालना है। तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ अपने सीट पे, और सीट में आने के बाद आपको एक सीट और यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा। ये अमेजोन शिप है और अमेजोन का रिटर्न का एक सीट आपको ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पर हम इस सीट का नेम देंगे अमेजोन रिटर्न। तो गाइज ये रहा अमेजोन रिटर्न का सीट। अब यहाँ पर जैसे सबसे पहले हमारा डेट था तो कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन वी करेंगे तो ये हमारा पेस्ट हो जाएगा, वहाँ से हमने कॉपी किया था तो ये हमारा डेट हो गया। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं सारे दिसंबर के रिटर्न्स हैं जो रिटर्न्स आए हैं, और शेयर करते हैं। और, और अब अगला हम यहाँ से लेते हैं हमारा ऑर्डर आईडी। तो कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन करूंगा, ये मेरा ऑर्डर आईडी हो गया। तो ये ऑर्डर आईडी अब हमें यहाँ पे डालना है, तो ये हम यहाँ पे ऑर्डर आईडी डाल देते हैं। ऑर्डर आईडी डालने के बाद गाइज हम यहाँ पर सेलिंग प्राइस भी ले लेते हैं कि इसका सेलिंग प्राइस क्या था। तो ये रहा हमारा, यहाँ से सेलिंग प्राइस हमें मिल जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट से सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं और इसे शेयर कर लेते हैं। तो ये हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो गाइज इतने ऑर्डर हैं जो दिसंबर में मेरे रिटर्न आए हैं, और यहाँ पे मैं इसे सेल कर लेता हूँ। ये मेरा सेल प्राइस है। तो गाइज देखिए टोटल अगर आप देखें कि सेल हमारा यहाँ पर अगर आप देखें तो ये हमारा टोटल सेल था जो इस सीट में है, और टोटल रिटर्न हमारा अमेजोन का इस सीट में है। आप चाहो तो अपना भी रिटर्न मैनेज कर सकते हो कि कौन-कौन रिटर्न आपको मिले, ठीक है। इस सीट में बेसिकली मेंटेन नहीं है कि कौन-कौन से रिटर्न मिले हैं, क्योंकि सेलर को मैंने जस्ट बताया था तो उनके पास रिटर्न का डेटा था ही नहीं। तो अब देखिए यहाँ पर हमारे पास आ गया है, तो ये हमारा सेल प्राइस है कि इतना का सेल रिटर्न हमारे पास आया है। कंट्रोल शिफ्ट यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये एरो पे जाता हूँ, सम करता हूँ तो पता चलेगा कि कितना का सेल रिटर्न है। तो पाँच हजार नौ सौ पचपन रुपए का सेल रिटर्न हमें हमारे पास आया है। तो इसे सिंपली मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि हमारा सेल रिटर्न इतने का है, ठीक है।
ये हमारा प्रोडक्ट इतना रिटर्न आया। ये भी अगेन टैक्स, अगेन जो है टैक्सेबल वैल्यू है, इसमें भी जीएसटी इंक्लूड नहीं है, ठीक है। अब हमारा नेट सेल आप निकाल सकते हैं आराम से कि आपका नेट सेल कितना हुआ है, तो इक्वल टू इन दोनों को इनसे इनसे हमको माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप सिंपली इसको सेलेक्ट कीजिए, माइनस का साइन दीजिए और फिर इसको सेलेक्ट कीजिए और इक्वल टू कीजिए, तो आपको आपका नेट सेल निकल जाएगा कि आपका इतना का नेट सेल हुआ है। अब गाइस परचेज रिटर्न हमें यहाँ फिल करना पड़ेगा। तो बेसिकली परचेज रिटर्न क्या है, इसे थोड़ा सा ध्यान से समझ लीजिएगा। गाइस ये सारे प्रोडक्ट हैं जो आपको रिटर्न आए हैं, ठीक है। अब ये गाइस प्रोडक्ट हमारे पास रिटर्न आए हैं। अब ये जो रिटर्न आए हैं इसको एक्चुअली हमने जो है आ, वो परचेज किया होगा। तो गाइस सबसे पहले तो अब हम इसमें क्वांटिटी निकालेंगे, क्योंकि इसमें देखिए एक्सेल सीट में भी कहीं भी ये मेंशन नहीं था कि इसकी क्वांटिटी कितनी है। जैसे इस सीट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कहीं भी क्वांटिटी मेंशन नहीं था, तो क्योंकि हमने ऑर्डर आईडी मेंटेन कर रखा है तो हमें पता चल जाएगा कि इसकी क्वांटिटी कितनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इक्वल टू लगाएंगे, वी लुकअप लगाएंगे, वी एल ओ, इसको सेलेक्ट कीजिए, इस ऑर्डर आईडी को सेलेक्ट कीजिए, कॉमा कीजिए और आ जाइए इस हमारे वाले सीट में, और यहाँ पर आप इस ऑर्डर आईडी का पूरा कॉलम सेलेक्ट कीजिए, शिफ्ट दबाए हुए सी को सेलेक्ट कीजिए, डी को सेलेक्ट कीजिए, डी में हमारा क्वांटिटी है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको कॉमा देना है क्योंकि डी थ्री नंबर में है, तो तीन कॉमा जीरो वन और इसे इंटर कीजिए। सो गाइस इंटर करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा क्वांटिटी आ गया है और इसे हम पूरा स्क्रॉल डाउन कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कितनी क्वांटिटी थी। अब यहाँ पर एक ऑर्डर आईडी जो है वो नहीं मिल रहा है, तो हो ये हो सकता है इससे पहले मंथ का होगा और इसका जो ऑर्डर आईडी यहाँ पर देख सकते हैं दिया हुआ है, तो ये रिटर्न एक तारीख को हुआ होगा, लेकिन ये ऑर्डर जो होगा ये नवंबर मंथ के किसी डेट का होगा, तो इसलिए इसका हमें यहाँ पर डेटा नहीं मिला है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ दिसंबर मंथ का जो डेटा है वही फील है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, इसको एक दो अगर ऑर्डर आईडी आपको नहीं मिले तो बेसिकली आप अमेज़न में जाकर सर्च कर लीजिएगा ये ऑर्डर आईडी क्या है और इसका प्राइस कितना होगा, क्योंकि देख सकते हैं इसका सेलिंग प्राइस भी अलग है, तो ये कोई नवंबर मंथ का कोई प्रोडक्ट होगा, ठीक है। तो इसे मैं अभी छोड़ दे रहा हूँ। तो ये क्वांटिटी हमें आ गई, इससे हम अपना परचेज प्राइस निकाल सकते हैं। तो इसको सिंपली आप यहाँ पर इक्वल टू दीजिए और इस फिर से वी लुकअप कीजिए, वी एल वी लुकअप हमने किया। अब इस ऑर्डर आईडी को हम सेलेक्ट करेंगे, कॉमा देंगे। अब हम इसका परचेज प्राइस निकाल रहे हैं। फिर से हम अपने सीट में जाएंगे, इस ऑर्डर आईडी को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। इस ऑर्डर आईडी को हमने सिलेक्ट कर लिया। अब हम इसे कॉमा देंगे, सॉरी इस ऑर्डर आईडी को सिलेक्ट कर लिया। अब शिफ्ट दबाए हुए आपको जहां तक परचेज प्राइस जा रहा है फिर से करना होगा, इसे मैं कट करता हूँ।
Equal to V lookup आपको लिखना है, ठीक है। इसके बाद आपको ये ऑर्डर आईडी सेलेक्ट करना है, कॉमा देना है और इस सीट में आना है, ठीक है। बी को सिलेक्ट करना है, शिफ्ट दबाए हुए जहाँ तक परचेज प्राइस आपको मिले वहाँ तक जाना है। तो यहाँ हमारा परचेज प्राइस है तो यहाँ तक हम चल गए। कॉमा आपको देना है, परचेज प्राइस के नंबर में देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच, फाइव नंबर में, तो मैं करते हैं फाइव कॉमा जीरो, ठीक है। अब इसे ऐसे करेंगे, ब्रैकेट बंद क्लोज करेंगे और इंटर करेंगे, तो ये देख सकते हैं हमारा परचेज प्राइस यहाँ पर आ गया है। तो इसको स्क्रॉल डाउन कर लीजिए यहाँ तक, तो हमारा ये परचेज प्राइस आ गया है। अब ये देखिए ये हमारा है क्वांटिटी, तो मैं लिख देता हूँ क्यू टी वाई, ये है हमारा परचेज प्राइस और ये हम लिख देते हैं फाइनल परचेज प्राइस, क्योंकि ये गाइस जो है वो एक पीस का परचेज प्राइस है। तो देख सकते हैं कहीं कहीं टू क्वांटिटी है, तो इससे इनको इंटू करना पड़ेगा। तो इक्वल टू यहाँ देते हैं और इसको हम इंटू कर देते हैं सिंपली इससे, तो जो दो क्वांटिटी होगी उसमें हमारा फाइनल परचेज प्राइस निकल जाएगा। यहाँ पर टिक कर दीजिए, ऑटोमेटिक सब में आ गया। इसे मैं हटा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर क्योंकि ये दो पीस सेल हुआ था तो फाइनल परचेज प्राइस हमारा इतना हो जाएगा, ठीक ना। ये गलती शायद मैंने इसमें भी की थी एम एफ एन में, तो हमारा परचेज प्राइस यहाँ सही नहीं निकला, क्योंकि ये देखिए एक पीस का परचेज प्राइस है। तो मैं एक कॉलम और यहाँ पर ऐड करता हूँ, परचेज प्राइस हो सकता है हमारा थोड़ा इंक्रीज करे, क्योंकि कई कई प्रोडक्ट्स होंगे जो दो पीस हमने सेल किया है। जैसे यहाँ पर देखिए ये हमने दो पीस सेल किया है, लेकिन यहाँ पर तो वन ही पीस का कॉस्ट ले रहा है ना, वन सिक्सटी फाइव ही कॉस्ट ले रहा है, लेकिन हमने दो पीस सेल किया है, ठीक है। तो इसको फाइनल यहाँ पर करते हैं फाइनल परचेज प्राइस, ठीक है, और सिंपली इसको इससे हम लोग इंटू कर देते हैं तो हमारा निकल जाएगा। तो यहाँ पर मैं करता हूँ equal to this one into this one और इंटर कर देते हैं, तो ये हमारा फाइनल परचेज प्राइस निकल गया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन करते हैं तो टोटल ये हमारा आ गया है, जहाँ जहाँ क्वांटिटी दो होगी वहाँ पर देख सकते हैं इंक्रीज हुआ है। तो अब हम देख लेते हैं कि हमारा टोटल परचेज प्राइस कितना है। तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं हुआ क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा दो कम ही है। तो मैं यहाँ से पहले पूरा सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो जहाँ तक है वहाँ तक सेलेक्ट कर लेते हैं। हाँ आ गया। तो पहले थी उनतीस हज़ार सात सौ बयालीस, अभी हो गई है तीस हज़ार चौंसठ, क्योंकि कई प्रोडक्ट्स है जो डबल सेल हुए हैं। तो यहाँ पर सब में इंटर करते हैं और इंटर कर देते हैं, तो ये है हमारा परचेज प्राइस एक्चुअली। तो प्रॉफिट में जाकर थोड़ा परचेज प्राइस हम लोग चेंज कर लेते हैं, तो परचेज प्राइस हमारा ये हो गया। तो गाइस जब हम परचेज रिटर्न निकाल रहे थे कि कितना हमारा रिटर्न आया है, तो ये हमारा टोटल सेल रिटर्न का अमाउंट हमने यहाँ पे निकाल लिया था कि हमारा सेल का रिटर्न कितना हुआ है। अब इतनी ये क्वांटिटी है आपकी टोटल क्वांटिटी, मैं देख यहाँ पर कर देता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन करते हैं, चौदह पीस आ रहा है, फोर्टीन पीस जो है हमने हमारी टोटल क्वांटिटी जो है वो रिटर्न मिली है, ठीक है।
और ये भी इसका, ये भी एक पीस है, तो मैं ये एक पीस होगा। ऑर्डर आईडी पता नहीं मुझे ये कौन सा प्रोडक्ट है, तो इसका परचेज 303 आ रहा है। मैं इसका कोई भी एज्यूम कर लेता हूँ, इसका मैंने जो परचेज किया हो सौ रुपया में किया हो, ठीक है, फाइनल परचेज तो ताकि हमें दिक्कत ना हो, ठीक है। तो ये देखिए हमारा टोटल जो रिटर्न था कि टोटल रिटर्न हमें कितना मिला, आ, यहाँ पर मैं सम कर देता हूँ ताकि याद रहे। तो टोटल हमारा रिटर्न था 5955 जो हमने यहाँ पे डाल दिया था कि हमारा टोटल रिटर्न है five thousand nine hundred fifty five, ये सेल रिटर्न है। अब क्वांटिटी इसकी कितनी पीस आपके पास रिटर्न आई है, तो अगर आप देखें तो यहाँ पर क्वांटिटी है और कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन करता हूँ तो क्वांटिटी आप देख सकते हैं 15 पीस है। तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ 15 है ये, तो कितने पीस रिटर्न आया है, 15 पीस रिटर्न आया। तो 15 पीस का जो परचेज सेल प्राइस था वो इतना था, अब 15 पीस का जो रिटर्न प्राइस है वो क्या होगा, यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो इसे ध्यान से समझिएगा गाइस, क्योंकि देखिए ये जो है 15 पीस हमारा रिटर्न आया, तो रिटर्न आने के बाद ये क्या हुआ, हमारे पास परचेज में आ गया ना, आ, मतलब हमारे पास वापस से रिटर्न आ गया, ये हमारे पास आ गया, इसको वापस से हम सेल कर सकते हैं। तो इतने का अमाउंट का हमने जो है प्रोडक्ट हमारे पास वापस परचेज में ऐड हो गया है, ठीक है, क्योंकि इतना का प्राइस हम वापस से सेल कर सकते हैं। तो ये हम सम करते हैं और इंटर करते हैं। टोटल वैल्यू कितना है, दो सौ, दो हजार एक सौ अंठावन रुपए, ठीक है। तो ये हमारा हो गया इतना का परचेज रिटर्न है जो हमारे पास ऐड हो गया दो हजार एक सौ अंठावन रुपए। तो ये हमने इतना का परचेज किया था, 212 पीस जो सेल किया था उसका सेल प्राइस ये था और उसका परचेज प्राइस इतना था। ये 15 पीस हमारे पास रिटर्न आ गया, तो एक्चुअल सेल हमारे पास इतनी की हुई और एक्चुअल परचेज जो आप देखेंगे, नेट परचेज जो देखेंगे वो इससे माइनस हो जाएगा, क्योंकि ये वापस हमारे पास इतना का प्रोडक्ट हमारे पास आ गया हो। आई होप आप समझ गए हो, ठीक है। तो नेट सेल हमारा बहत्तर हजार पाँच सौ बारह पीस है। कितने पीस प्रोडक्ट सेल किया है हमने, इक्वल टू हम करते हैं, इसमें ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो 197 पीस जो है हमने टोटल सेल किया है, ठीक है। क्वांटिटी यहाँ पर मैं यहाँ पर क्यू टी वाई कर देता हूँ, आपको समझ में आ जाए क्वांटिटी है, ठीक है। और यहाँ पर हमारा नेट सेल भी वही हो जाएगा कि 197 पीस हमने जो है वो सेल किया है, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर आप देखिए एक्सपेंस ऑन Amazon, यानी आपने एक्सपेंस किया कितना Amazon में, ठीक है। तो एक्सपेंस आपने Amazon में कितना किया, ये कैसे निकलेगा, ये निकलेगा Amazon से ही। एक डेटा आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। आप यहाँ पर आइए और यहाँ पर आप देख सकते हैं रिपोर्ट है, रिपोर्ट में आपको मिलता है पेमेंट। पेमेंट में जब आप क्लिक करेंगे, रिपोर्ट, रिपोर्ट में आपको आना है पेमेंट में, यस पेमेंट में आप क्लिक कीजिए। पेमेंट में क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने ओपन होगा और इस पेज में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिलता है डेट रेंज रिपोर्ट।
तो आपको सिंपली क्या करना है कि डेट रेंज रिपोर्ट पे क्लिक करना है। तो डेट रेंज रिपोर्ट पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको जनरेट रिपोर्ट का ऑप्शन आता है, तो जनरेट रिपोर्ट पे आप क्लिक कीजिए। जनरेट रिपोर्ट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको समरी को सिलेक्ट करना है, समरी यहाँ पर ऑल रखिएगा, मंथ हमारा दिसंबर है तो दिसंबर, और सिंपली इसे जनरेट कर दीजिए। जनरेट में इन प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम लेगा, इसे रिफ्रेश कीजिएगा, दो या तीन मिनट में ये डाउनलोड हो जाता है। तो मैं रिफ्रेश करता हूँ, थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ वीडियो, उसके बाद करेंगे जैसे ये डाउनलोड के लिए अवेलेबल हो जाए। तो गाइस ये देखिए डाउनलोड के लिए अवेलेबल है, तो मैं सिंपली यहाँ पर इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करने के बाद देख सकते हैं ये डाउनलोड हो गया है और अब इसको सिंपली हम ओपन कर लेते हैं। ये एक बेसिकली पीडीएफ है, तो ये रहा हमारा पीडीएफ। तो ये देख सकते हैं आपकी कंपनी का नेम का आएगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर टोटल सेल कितना बता रहा है। ये सबसे पहले यहाँ पर देखिए ये है इनकम साइड, ठीक है, ये बेसिकली बैलेंस शीट है आपका इस मंथ का। तो ये है इनकम साइड की आपका कितना इनकम हुआ, ये है एक्सपेंस साइड की आपका कितना एक्सपेंस हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप गाइस देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए कि हमारा बोल रहा है कि हमने सेल कितना किया है, सेलर फुलफिलमेंट यानी जो आप एमएफएम के थ्रू सेल करते हैं वो है seventy nine thousand four hundred three, ठीक है, seventy nine thousand four hundred three। तो हमने यहाँ पर कितना दिखाया है सेल, जरा सा देख लेते हैं कि हमारा सेल कितना आया है। तो यहाँ पर अगर हम जाएं 78,468 हमारा आया है और यहाँ पर 79,000 आ रहा है। ऐसा इसलिए आ रहा है क्योंकि देखिए गाइस यहाँ पर आपका 500 का क्या हुआ है कि आपने एमएफएन सेलिंग की है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक मिनट कैलकुलेटर मैं ओपन कर लेता हूँ ताकि और बढ़िया से हमें समझ में आए। सो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो सेल दिखा रहा है वो सेवनटीन सेलर फुलफिलमेंट जो सेल है seven nine four zero three है, ठीक है। और हमारा जो सेल हमने निकाला है वो है लगभग सेवेंटी एट। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि सेलर जो मैंने आपको इससे पहले भी बताया था कि ये जो है थर्टी फर्स्ट तारीख का ऑर्डर जो है वो नहीं लेता है, ठीक है, उसको वो ट्रांसफर कर देता है एक तारीख को, ठीक है, वो अगले मंथ के एक तारीख को ट्रांसफर कर देता है। जैसे यहाँ पर हमने जो देखा था, देखिए थर्टी फर्स्ट वाला जो डेटा है वो चल जाएगा एक तारीख को। इसी तरह नवंबर में एक तारीख को जो भी, नवंबर में जो भी इकतीस तारीख को सेल हुआ होगा वो भी ट्रांसफर हो गया होगा एक तारीख को, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये देखिए ये एक तारीख को जो है ये जो दिखा रहा है आपको, एक्चुअली ये एक तारीख का ट्रांसफर हो गया है, ये तीन ऑर्डर जो है वो ट्रांसफर हो गया। तो इसको मैं अगर ऐड कर लूँ ना तो ये है आपका नौ सौ चौंतीस रुपये चौरासी पैसे, वही जो डिफरेंस है वही यहाँ पे आ रहा है। मैं आपको एक बार कैलकुलेट करके दिखा। तो गाइस देखिए यहाँ पर जो ये आपका मेकअप कब होगा, जब हम मैंने आपको बोला ना कि जैसे आप अभी ये ऑर्डर, अभी क्या है कि नवंबर का इस पे हमने एक भी ऑर्डर नहीं लिया, इसलिए अब जैसे आप इकतीस तारीख का ये जो ऑर्डर है ये नेक्स्ट मंथ ट्रांसफर कर देंगे ना तो आपका सेल प्राइस आना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए, ये देखिए ये तीन ये सिर्फ वाले हैं, Amazon बोल रहा है कि ये तीन ऑर्डर आईडी आपने शिप किया इस मंथ, लेकिन इस मंथ हमने इसे शिप किया ही नहीं, क्योंकि ये आपका कब का ऑर्डर है, ये थर्ट, ये तीस नवंबर का ऑर्डर है, जो पिकअप हुआ होगा कब, एक तारीख को पिकअप हुआ होगा सेलर के यहाँ से, इसलिए इसने एक तारीख के सेल में इसको दिखा दिया, ठीक है। तो यही यहाँ पर गड़बड़ हो जाती है थोड़ी सी कि लास्ट मंथ का जो ऑर्डर है वो नेक्स्ट मंथ आ जाता है। जैसे इसका अगर आप टोटल कीजिएगा तो देखिए इसका टोटल कितना है, इसका टोटल है आपका 934, ठीक है। और Amazon हमें सेल कितना बता रहा है, 79403। तो जो हमारी जो एक्चुअल सेल आई है 78468 है। देखिए यहाँ पे प्रॉफिट में मैंने लिख के रखा है, देखिए ये जो हमारा सेल है 78468, तो इसमें मैंने जस्ट अपना जो ये 943.8 जो तीन ऑर्डर आईडी जो नेक्स्ट मंथ के तो उसे ऐड कर लिया, तो ये देखिए सेल प्राइस आ गया। तो बेसिकली आपको एक चीज यहाँ पे अप्लाई रखना है कि आपका जो देखिए ये हमारा मैच हो गया ना, ये देख सकते हैं, देखिए मैच हो गया। तो बस थोड़ा सा एरर है, एरर नहीं है, इसे आप ठीक कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको फिर से अगर बताऊं तो देखिए थर्टी फर्स्ट का जो भी ऑर्डर है Amazon नहीं मानेगा कि आपने इसे शिफ्ट किया है, ये, ये क्योंकि इसका जो पिकअप होता है ना, ये पिकअप इकतीस तारीख को आपको ऑर्डर आया तो इसका पिकअप होता है एक तारीख को। तो Amazon क्या करता है कि इसका इस, वो मान लेता है कि ये एक तारीख को सेल हुआ है, तो वो क्या करता है कि इसको अब एक जनवरी के डेटा में इसको ट्रांसफर कर देगा, ठीक है। तो एक जनवरी, तो आपको भी इसको क्या करना है कि जब एक जनवरी का प्रॉफिट लॉस आप कैलकुलेट करेंगे तो इन ऑर्डर आईडी को आपको ले लेना है, तो आपका एग्जैक्ट एकदम आएगा, ठीक है। इसमें मेरे से गलती ये हुई कि मैंने इससे पहले जो नवंबर था, तीस नवंबर का जो ऑर्डर है उसमें ऐड इसमें नहीं किया है। देखिए ये जो ऑर्डर है तीन ऑर्डर यहाँ पे, ये जो तीन ऑर्डर यहाँ पे आप देख रहे हैं ये नवंबर के ऑर्डर है, ठीक है। ये दिसंबर, एक दिसंबर को दिखा रहा है क्योंकि उसका पिकअप एक दिसंबर को हुआ था, तो कोई जरूरत, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा ही उन्नीस बीस होगा तो आप ये कर लीजिएगा कि जो लास्ट डेट को जो भी ऑर्डर आए नेक्स्ट मंथ का कैलकुलेट करेंगे तो उसको ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ पर अब आते हैं अब वापस अपने सीट पे। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे गाइस तो सबसे पहले ये आपका सेल आएगा कि इतना का आपने सेल किया है, ठीक है, इतना का आपने रिटर्न आया है। तो देखिए हम प्रॉफिट लॉस वाला कैलकुलेट खोज लेते हैं। तो ये आप बोल रहे हैं कि हाँ इतना का देखिए मैच हो गया कि इतना हमारा रिटर्न आया हुआ है इस मंथ जो Amazon ने रिफंड किया है। तो ये गाइस हमारा रिफंड है। उसके बाद ये एफबीए के थ्रू जो भी आप सेल करते हैं वो आपको यहाँ दिखाता है। एफबीए के क्रेडिट अगर कुछ मिलेंगे तो वो आपको यहाँ दिखाएगा। अगर कुछ आपको सेलर रिवॉर्ड वगैरह मिले तो यहाँ आपको शो करेगा और टोटल आपका यहाँ पर बैलेंस आ जाएगा। तो टोटल ये इतना बता रहा है, तो इससे हमें उतना मतलब नहीं है क्योंकि इसने हमने मैच कर लिया है। अब आते हैं यहाँ पर एक्सपेंस में कि आपने टोटल कितना एक्सपेंस किया है इस मंथ। तो यहाँ पर एक्सपेंस ये हमें चाहिए यहाँ पर कि Amazon में हमने टोटल इस मंथ कितना एक्सपेंस किया, तो ये हमें यहाँ लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इस एक्सपेंस पे आइए, तो एक्सपेंस में देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपने सेलर फुलफिलमेंट फी इतना दिया है, ठीक है, सेलिंग फी आपने इतना पे किया है। ये बेसिकली क्या है, ये Amazon का कमीशन है, ठीक है, और ये Amazon का फिक्स फी है, ठीक है, ये कमीशन है और ये फिक्स फी है, ये एफबीए वाला है, ठीक है, एफबीए वाला फी, ये एफबीए का ट्रांजेक्शन फी है। उसके बाद ये गई शिपिंग फी है, ये शिपिंग फी आपने कितना पे किया है। उसके बाद ये रिइंबर्समेंट जो भी प्रोडक्ट रिफंड आपका पेमेंट करता है Amazon उसका कुछ चार्ज काटता है, ठीक है, तो उसका ये चार्ज आपका इतना पे करना पड़ा है। उसके बाद आपने एड में कितना सेल, एड में कितना इन्वेस्ट किया है वो यहाँ पर है कॉस्ट ऑफ एडवर्टीजमेंट। तो टोटल मिला के देखा जाए तो ये आपका thirty seven thousand three hundred fifty five जो है वो दिसंबर मंथ में एक्सपेंस हुआ है।
अब इसमें से ये टोटल एक्सपेंस में इसने ये भी बता दिया कि टीसीएस आपका इतना कटा है, टीसीएस का ये इतना कटा है और आई आई जीएसटी आपका टीसीएस का इतना कटा है। तो ये रिफंडेबल है क्योंकि ये हमें जीएसटी के जीएसटी के पोर्टल से हमें मिल जाएगा, तो इसको हम इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे। तो टोटल हमारा जो Amazon एक्सपेंस बता रहा है वो आपका एक्सपेंस बता रहा है thirty seven thousand three hundred fifty five. तो इतना डिडक्ट हो गया है हमारे अकाउंट से इस मंथ। तो ये हम यहाँ पर कैलकुलेटर में आते हैं और जैसे हम टाइप करते हैं तो three seven three seven three double five three seven three double five point six seven point six seven. तो ये एक्सपेंस में हम टीसीएस को माइनस कर देंगे क्योंकि टीसीएस हमें अपने जीएसटी के रिटर्न से मिल जाएगा। तो टीसीएस अगर आप देखें तो कितना है, twenty point thirty six, twenty point forty हो गया, छः छः बारह दो आठ में एक तीन तीन छः और एक सात आठ सात सेवन, यानी forty point forty point forty seven हो जाएगा, फोर्टी एट हो जाएगा सॉरी। तो ये हमारा टीसीएस यहाँ मैं माइनस कर लेता हूँ, तो ये minus forty point forty eight और एक और है ये सी और एस हो गया और एक आई भी है, तो आई है six nine nine point zero three, तो इसको भी हम लोग ऐड कर लेते हैं six nine nine point zero three, six nine nine point zero three. तो एक्चुअल एक्सपेंस अगर आप देखें तो आपका कितना है थ्री सिक्स सिक्स वन। तो आपका यहाँ पर एक्सपेंस में लिख देता हूँ, आप Amazon में कितना आपने एक्सपेंस किया, three six six one, three six six one six point one six, six point one six. तो गाइज ये है हमारा एक्सपेंस। ये कौन से मंथ का एक्सपेंस है, ये हमारे दिसंबर मंथ का टोटल एक्सपेंस। तो हमें यहाँ पर एक्सपेंस भी पता चल गया। अदर एक्सपेंस में आते हैं कि अदर एक्सपेंस हमने अगर मान लीजिए ऑफिस का लाइट बिल कुछ पे किया हो या फिर आपने Amazon का पैकिंग मटेरियल परचेज किया है तो वो भी आप यहाँ ऐड कर सकते हैं इस मंथ। कोई और एक्स्ट्रा ऑफिस का एक्सपेंस है वो सारा आप कैलकुलेट करके यहाँ पर ऐड कर लीजिएगा। मैं मान के चल रहा हूँ कि मैंने जीरो रुपीज एक्सपेंस यहाँ पर किया है, ठीक है। आप हम ऐसे इस सेलर ने एक्सपेंस किया है, ऐसा नहीं है कि एक्सपेंस नहीं किया क्योंकि पैकिंग मटेरियल का परचेज करना पड़ता है, लाइट बिल होता है, तो जितना भी आपका टोटल आप यहाँ पर कर लीजिएगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि प्रॉफिट कैसे निकलेगा। तो प्रॉफिट कैसे निकलेगा, तो आपको प्रॉफिट निकालने के लिए क्या करना होगा, नेट सेल में आपको क्या करना पड़ेगा, नेट परचेज जो है वो माइनस करना पड़ेगा और उसके बाद फिर आपको आपका एक्सपेंस भी माइनस करना पड़ेगा। मैं नेट एक्सपेंस का भी एक कॉलम बना देता हूँ, एक्सपेंस, ठीक है, और यहाँ पे मैं इससे भी कलर कर देता हूँ। तो ये हमारा नेट एक्सपेंस हुआ, ठीक है। नेट एक्सपेंस यहाँ पर मैं कर देता हूँ, इसमें माइनस कर लेते हैं, इसमें ठीक है, नेट एक्सपेंस हमारा इतना आया। तो अब गाइज हम क्या करेंगे कि इसको हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे, इक्वल टू हम क्या करेंगे, नेट सेल माइनस कितना हमने सप्लायर को परचेज कितना किया, माइनस हमने कितना एक्सपेंस किया, तो ये हमारा निकल गया नेट प्रॉफिट। तो ये है हमारा गाइस नेट प्रॉफिट सेलर का, कि इस मंथ कितना सेलर ने कमाया है। अभी देखिए इसमें भी अभी ये ग्रॉस प्रॉफिट मैं इसको बोलूंगा क्योंकि अभी आपको जीएसटी भी पे करना है, gross P R O F I T. तो गाइज ये आपका ग्रॉस प्रॉफिट है, अभी भी ये आपका नेट प्रॉफिट नहीं है क्योंकि आपको जीएसटी भी पे करना है, ठीक है। तो जीएसटी का भी एक कॉलम है यहाँ पे, देखिए कि यहाँ पर आपको अगर मैं नीचे स्क्रॉल करूँ तो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको। तो गाइस देखिए यहाँ पर Amazon आपको इतना पेमेंट इतना अलग से पे करेगा, ठीक है। ये प्रोडक्ट के अमाउंट में इंक्लूड है। ये जीएसटी, जीएसटी आपने कितना कलेक्ट किया है, कितना कलेक्ट किया है यहाँ पर अगर आप देखें तो four thousand one hundred and two rupees आपने जीएसटी जो है वो कलेक्ट किया है, ठीक है। तो ये जो अभी आपने कलेक्ट किया है यहाँ पर ये इतना आपने एक्चुअली कलेक्ट किया था 4570 जो प्रोडक्ट के ऊपर, जैसे कि मैंने आपको बोल रहा था अभी मैं कि ये जो प्रोडक्ट है, ये, ये जो आपका सेल अमाउंट है यहाँ पर जो अभी आपने सेल किया था, ये सेल अमाउंट विदाउट जीएसटी था। तो जीएसटी टोटल इसका कैलकुलेट होगा ना, क्योंकि वो भी पेमेंट हमें मिलने वाला है, Amazon हमें देगा। तो वो यहाँ पर उसने Amazon क्या करता है कि अपने डेटा में अलग से इसे मेंशन करता है। देखिए यहाँ पर अलग से मेंशन किया हुआ है, ये जो आपका सेल है ये विदाउट जीएसटी, और ये इसको भी आप ऐड कर दीजिएगा तो ये आपका टोटल सेल निकल जाएगा, ठीक है। और इतना आपने रिटर्न किया है, ठीक है। ये जो है ये है आपका रिटर्न, तो ये आपका यहाँ पे शो कर रहा है, इतना जीएसटी रिफंड हो गया कस्टमर को। तो टोटल अगर आप जीएसटी देखेंगे तो इसमें इसको माइनस किया गया है और ये आपका टोटल जीएसटी है जो आपको Amazon ये भी पे करेगा 4102.48। तो मैं यहाँ पर अलग से कहीं पे लिख लेता हूँ, ये प्रॉफिट वाले टैब में आते हैं और ये मैं यहाँ पे अलग से लिख रहा हूँ, फिर मैं बता दूंगा आपको। Four one, four one zero two point four eight, four one zero two point four eight, okay. तो ये जीएसटी Amazon हमें पे करेगा, ठीक है। तो आपको गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा ये जीएसटी, ये टोटल, टोटल आपको पे नहीं करना पड़ेगा क्योंकि जब आपने परचेज किया है, अगर आपने जीएसटी बिल में परचेज नहीं किया है, ठीक है, तो ये टोटल आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं जीएसटी का एक कॉलम बना लेता हूँ। तो गाइस देखिए मैंने दो कॉलम और ऐड किया है, जीएसटी कलेक्टेड, यानी जीएसटी हमने कितना कलेक्ट किया, तो Amazon ने बता दिया इस मंथ आपने इतना जीएसटी जो है वो कलेक्ट किया है और ये आपको गवर्नमेंट को पे करना है, ओके, ठीक है। हम इसे गवर्नमेंट को पे करेंगे, लेकिन गाइज यहाँ पर आपको टोटल गवर्नमेंट को नहीं पे करना है क्योंकि आपने परचेज जब किया था, जैसे कि अगर आपने जीएसटी बिल में परचेज नहीं किया है तो आपको ये टोटल तो मतलब चाहिए ही, ये टोटल आप मतलब पे करेंगे गवर्नमेंट को और अपने प्रॉफिट में से इसको आप निकाल दीजिएगा। लेकिन अगर आपने जीएसटी बिल में परचेज किया है तो जैसा कि यहाँ पर मैंने डेटा में बताया था कि आप यहाँ पर अलग से एक जीएसटी का कॉलम बनाइए कि इस प्रोडक्ट के ऊपर आपने कितना जीएसटी पे किया है, ठीक है। तो टोटल आपने जो भी सेल किया है उसके ऊपर कितना जीएसटी पे किया है वो आपको यहाँ बनाना है। तो आप यहाँ पर आ जाइएगा एमएफएन शिप में और यहाँ पर एक कॉलम बना लीजिएगा जीएसटी पे, ठीक है, कि जीएसटी आपने इसके ऊपर कितना पे किया है।
तो ये हमारा कॉलम आ गया। अब इस पे आपको सिंपली दे, देख लेना है कि टोटल सेल का आपने कितना जीएसटी पे किया है। तो यहाँ पर आप आइए, इक्वल टू दीजिए, वी लुकअप का फॉर्मूला लगाइए, वी एल तो आ जाएगा। और इसके बाद आप एस क्यू को सिलेक्ट कीजिए, कॉमा दीजिए, उसके बाद आप डाटा पे आइए और यहाँ पर एस क्यू हमारा यहाँ पे है तो बी को सिलेक्ट कीजिए, फिर शिफ्ट दबाए हुए सी को, फिर डी को, फिर ई को, ठीक है। जीएसटी रेट हमारा किसमें है, एक दो तीन चार, फोर नंबर में, तो कॉमा दीजिए, फोर दीजिए, कॉमा दीजिए, जीरो दीजिए। अब यहाँ पर इंटर ब्रैकेट दीजिए, इंटर कीजिए। और इसका देखिए हमारे इसमें कितना जीएसटी पे किया हमने, आ गया हमारे पास। तो इसको मैं पूरा स्क्रॉल डाउन कर दूंगा नीचे तक, तो ये हमारा पूरा नीचे यहाँ तक स्क्रॉल डाउन हो गया, ठीक है। तो हमें बेसिकली लेना कहाँ तक था, हमें लेना है, हमें लेना है पूरा यहीं तक लेना है गाइज। आ, ये हमारा इकतीस तारीख हमें नहीं लेना। इकतीस तारीख को ध्यान रखिएगा कि अमेज़न का ये डिफॉल्ट है, क्योंकि सिर्फ वो नेक्स्ट डे करता है इसलिए वो उसको नेक्स्ट डे ले जाता है। तो ये थोड़ा सा आप इकतीस तारीख का जो भी ऑर्डर है आप नेक्स्ट डे कैलकुलेट करेंगे तो एक तारीख को उसको चढ़ा दीजिएगा, ठीक है। इकतीस तारीख उसमें आप मेंशन कर दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको मैच, मैच हो जाएगा सिर्फ आपको, लेकिन नेक्स्ट मंथ के कैलकुलेटर में उसको करना है। तो टोटल अगर आप देखें जीएसटी मैंने इसके ऊपर कितना पे कर दिया है सप्लायर को, क्योंकि परचेज करते समय मैंने जीएसटी पे किया है, तो कितना पे किया है, तो पे किया है हमने three thousand one hundred and eighty six। तो इसे मैं यहाँ कॉपी करता हूँ, प्रॉफिट लॉस में आता हूँ। अब गाइज ये हमने पे कर दिया है तो इसका सप्लायर हमें बिल देगा, तो बिल देगा तो उस समय हमारे जीएसटी पोर्टल में वो शो करेगा और इसका हम आईटीसी क्लेम करेंगे, तो जो भी टैक्सेबल टैक्स है वो उससे माइनस हो जाएगा। तो हमारे नेट पेबल जीएसटी हमारा कितना बनता है, नेट पेबल जीएसटी हमारा बनता है गाइज, इसको मैं यहाँ पर कैलकुलेट कर देता हूँ, equal to this one minus this one, ठीक है। इंटर कीजिए तो नेक्स्ट हमें जीएसटी पे करना पड़ेगा, इसके ऊपर नौ सौ पंद्रह रुपए जीएसटी पे करना पड़ेगा। तो अब गाइज हम बड़े ही आराम से निकाल सकते हैं कि इस सेलर ने दिसंबर मंथ में अमेज़न में आखिर कितने की अर्निंग की। तो इसे मैं थोड़ा और कलर दे देता हूँ, ये हमारा जीएसटी का। तो अब नेट प्रॉफिट मैं आपको बता देता हूँ, नेट प्रॉफिट या लॉस। तो नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो जो ग्रॉस प्रॉफिट था equal to gross profit minus इतना हमें क्योंकि जीएसटी पे करना है, इंटर कर लीजिए तो ये आपका निकल गया दिसंबर मंथ का नेट प्रॉफिट गाइज। तो इस तरह हमने सीख लिया कि आप अपने किसी भी, अगर आप अमेज़न पे सेल कर रहे हैं तो नेट प्रॉफिट आप कैसे निकालेंगे, ठीक है। I hope आपको समझ में आया हो। का, काफी लंबा वीडियो ये चला गया। मैं अभी तक अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं तो जरूर आप यहाँ पे सीखने को आपको बहुत कुछ गाइज मिला होगा, जिसमें हमने पूरा प्रोसेस देखा कि आप कैसे निकाल सकते हैं। आपकी हेल्प के लिए ये मैंने ये जो मैंने सीट बनाया है इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इस पूरे सीट को मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे दिया ताकि आपकी हेल्प हो सके। ये जो जो मैंने किया है ये सब कुछ इस सीट में है, तो इस सीट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप डाउनलोड कर सकते हैं।
अभी गाइज प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर मैं बहुत से वीडियो बनाने वाला हूँ, क्योंकि बहुत से सेलर को कंफ्यूजन है, क्योंकि आपको पता ही मैंने पोल भी डाला है। अब अब आगे वाले आने वाले वीडियोस में मैं फ्लिपकार्ट का भी बनाऊंगा, आप अगर कमेंट करेंगे तो फ्लिपकार्ट का भी इस तरह मैं बनाऊंगा, मीशो का आप कमेंट करेंगे तो मीशो का भी मैं बनाऊंगा। कमेंट करके सिर्फ आपको बताना है कि आपको कौन से मार्केट प्लेस का चाहिए। और एक मैं ग्रैंड, इसके बाद जब तीनों मार्केट प्लेस का आ जाएगा तो एक ग्रैंड मैं बनाऊंगा जिसमें आपको तीनों मार्केट प्लेस का एक साथ निकालने बताऊंगा। अभी मैं सिंगल सिंगल बता रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए नेट प्रॉफिट हमने निकाल लिया, हो सकता है थोड़ा सा ऊपर नीचे हो ये कहीं भी फीस उसके लिए को लेकर के, लेकिन लगभग आपको ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होगा, लगभग प्रॉफिट आपका यहाँ पर आपको पता चल जाएगा, एक ओवरऑल फिगर आपको यहाँ पर मिल जाने वाला है। तो thank you guys.
So I hope guys आज का वीडियो आपको पसंद आया हो, जहां हमने देखा कि नेट प्रॉफिट आप कैसे निकाल सकते हैं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, मुझे पता है क्योंकि वीडियो काफ़ी लॉन्ग बन गया है, तो आपका अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर Instagram पे मुझे सीधे डीएम भी कर सकते हैं। ये जो सीट है जिसमें मैंने सारा वर्क किया है, इसको डाउनलोड करने का लिंक मैंने इसे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप डाउनलोड कर सकते हैं इस सीट को। साथ ही आप फ्लिपकार्ट के ऊपर अगर इसी तरह का नेट प्रॉफिट निकालने का वीडियो चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा, मीशो के ऊपर भी चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा। आज का गाइज वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा गाइज। साथ ही ये वीडियो अपने उन सेलर के उन दोस्तों के साथ या फैमिली मेंबर के साथ जरूर शेयर कीजिए जो ई कॉमर्स का बिजनेस करते हैं, ताकि वो भी नेट प्रॉफिट निकाल सके। Thank you guys for watching this video. Video पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर मैं आपके लिए ऑनलाइन से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you guys for watching this video.